मैं डॉक्टर प्लवी नैचरो थेरेपिस्ट प्रांवी हेल्थ केर से बात कर रही हूं आज हम बात करेंगे पेट में गैस हो हो पेट में इस तरीके से हम कर सकते हैं हमारे पास यह पेशेंट आया है इनका पेट बहुत टाइट है और इनको दर्द हो रहा है का दो तिन दिन से यह फ्रेस्ट भी नहीं हो पाएं सही से और इनको काफी गैस बन रही हो आज हम सिखाएंगे पेट की मसाज करना इसके लिए हम ओयल भी यूज़ कर सकते हैं और टैलकम पाउडर दी मैं यहां पर पाउडर यूज़ कर रहे हूं यह पेशेंट आइंक का पेट बहुत हाड हो रखा है इस तरीके से पहले हम थोड़ा सा पाउडर को सारे में फैला लेंगे उसके बाद यह जो नाभी हमारी नाभी से सीधी लाइन के उपर हम दो अंगूटे इस तरीके से रखके इसको हलके हलके इस तरीके से प्रेस करेंगे इस तरीके से प्रेस करेंगे फिर उसके बाद अपने दोनों हाथों को उपर रखे नाभी के उपर ये इतना दो पोर्वे के इंकरीब रखकर प्रेस करके हम संके अलके घुमाएंगे फिर उसके बाद हम अपने पोर्वों से तीन उंग्लियों के पोर्वों से पेट को हलके हलके सर्कुलर मोशन में इस तरीके से घुमाएंगे पूरे पेट को पेट हलका नाभी से दो उंग्ल उपर एक पोईंट होता है ये गैस का इसको दोड़ाएंगे कुछी स्टेप्स हम वही रिपीट्स करेंगे कि इधर की साइड हमारा लीवर होता है उसके हम अप्रिक्या आप से मसाज करेंगे कि अज़कर के देखेंगे हीट होई या नोई जब तक हीट ना हो जब तक रभूं करना है कि हीट जनरेट हो चुकी है फिर स्टेप रिपीट करेंगे देखेंगे करेंगे पेट अप्रिस ही सूफ हो चुका है अरांसे डीला पेट लूज छोड़ो करेंगे लूज जनरेट हो जब आफ पह जब दोड़ो कि अप्रूंग जनरेट लूज जनरेट अप्रूंग तो अभी मैंने वीडियो में दिखाया किस तरीके से हमें पेट की मसाज करनी चाहिए मैंने कुछ स्टेप्स आपको बताया कुछ के बारे में मैंने नहीं बताया अगर आप करना चाहते है तो जो मैंने बताया स्टेप्स सिर्फ वही कीजेगा बागी के स्टेप नहीं किजिएगा ज्यादा टाइठ पेट पे नहीं चलाईगा वरना फाइदे होने की जगा नुकसान हो सकता है तो इन पेशेंट का हमने अभी किया था तो जानते इन से कि अब इनका पेट का हाल कैसा है पहले आयते जब कैसा था और अब कैसा है तो रिलीफ मिला हुआ है मुझे है तो इन्होंने बताया कि इनका पेट पहले से बैटर है पेट हलका पन लग रहा इनको यह पेशेंट हमारे पास ना पहले से भी आ चुके है कही बार यह करवा चुके है तो आज इनका हमने रिव्यू लिया है अब मिलेंगे अगली वीडियो में जब तक के लिए सलाम सस्रियकाल नमस्ते